नमस्कार साथियों, कैसे हैं भाई आप सभी? दोस्तों, एक बार आप सभी का आपके अपने YouTube channel Safaltapur पे स्वागत है। मैं Ankit Sharma, faculty of English, आप सभी के सामने एक नया सेशन लेके। दोस्तों, मैंने अपने YouTube channel पर आपको पिछली जो भी वीडियोस थी या पिछले कुछ दिनों में वीडियोस डाली हैं, वो सभी सेशन जो अपने पास थे मैंने उस पर नाउन कंप्लीट करवाया था आपको। आज pronoun में एज ए practice जो प्रीवियस ईयर questions होते हैं बेटा, उनको डिस्कस करेंगे अच्छे तरीके से। और किसी भी प्रकार की अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो चैनल के अंदर कमेंट करना वीडियो के ऊपर बेटा, किसी भी प्रकार की सिचुएशन हो उसको डिस्कस करेंगे, उसको देखेंगे। क्या पता कोई कमी हो तो उसको हम आपके हिसाब से इम्प्रूव भी कर सकें। कोई साउंड क्वालिटी की, कैमरा की, वीडियो का कोई भी अगर इश्यू होता है तो आप एक बार उसमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और वीडियो देखने से पहले एक बार चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। फेसबुक पे मेरा पेज है बेटा अंकित शर्मा नाम से, उसको जाके लाइक करें, फॉलो करें। उस पर डेली टेन जो वोकैब्स होती हैं जो the Hindu editorial page पे आती हैं, उसको हम डेली उसके अंदर अपडेट करते हैं बेटा। पिछले साल से उसको डेली अपडेट हो रहा है वो, तो एक बार उसको लाइक करना, कहीं ना कहीं आपको उसके अंदर मदद मिल जाए। तो आज का सेशन बेटा स्टार्ट करते हैं। भाई pronoun की हम बात करते हैं तो कहता है भाई पहला क्वेश्चन इसने अपने को दिया, कहता है कि भाई पहले क्वेश्चन में जो अपने पास पढ़ने की बात है वो क्या बात है। कहता है भाई the college is, क्या बोला भाई इसने अपने को, the college is. कहता है holding special lectures for their students and teachers so that they may get enlightened about the economic problems. और ऑप्शन ई है अपने पास नो error. तो बेटा सबसे पहले जो अपने पास करने का काम होता है वो क्या काम होता है उसको एक बार देखेंगे। भाई सबसे पहले हम सेंटेंस को दो बार पढ़ेंगे। अपने पास सेंटेंस में दे रखा है the college, क्या दे रखा है दोस्तों हमारे पास सेंटेंस में the college. तो कहता है भाई अगर pronoun की एक्सरसाइज कर रहे हैं तो the college को हम किससे रिप्रेजेंट करेंगे भाई? भाई ही है, सी है या इट है। भाई आपको पता है कि कोई भी नॉन लिविंग थिंग्स होती है या कोई भी एनिमल जेनेटिक्स होता है उसको हम हमेशा कौन से pronoun में बेटा क्लियर करते हैं, हम हमेशा उसको, हम हमेशा उसको pronoun it में कंसिडर करते हैं। आरआरबी एग्जाम 1987 के अंदर पूछा गया क्वेश्चन है। कहता है कॉलेज सिंगुलर है तो भाई वर्ब भी अपने पास बेटा कैसी दे रखी है, सिंगुलर। कहता है कि भाई is M R plus verb I N G अपने पास आ सकता है, क्लियर। कहता है स्पेशल लेक्चर्स फॉर their, अब मेरी बात ध्यान से सुनना। कहता है अपने पास एक होता है लिविंग थिंग्स, क्या होता है भाई अपने पास एक लिविंग थिंग्स। कहता है भाई लिविंग थिंग्स मतलब हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं बेटा हम सजीव बोलते हैं। लिविंग थिंग्स को क्या बोलते हैं भाई हम, सजीव। और कहता है भाई एक अपने पास क्या होता है, कहता है सेकंड वन अपने पास होता है नॉन लिविंग थिंग्स। कौन सी थिंग्स होता है बेटा, नॉन लिविंग थिंग्स। भाई नॉन लिविंग थिंग्स मतलब हम क्या बोलते हैं बेटा? निर्जीव। कहता है अगर किसी सजीव का पोजेशन शो करना हो और वो सजीव अगर अपने पास एक होता है, कैसा होता है? सिंगुलर, तो कहता है उसका पजेसिव अपने पास क्या होता है बेटा? हिज होता है। क्या होता है भाई उसका पजेसिव अपने पास? हिज। अगर अपने पास निर्जीव है और सिंगुलर है तो पजेशन बेटा अपने पास क्या होता है उसका? इट्स होता है। क्या होता है भाई उसका पजेशन अपने पास? इट्स। और दोनों का जो प्लूरल फॉन्ट होता है वो अपने पास क्या होता है? देयर होता है। क्या होता है भाई वो अपने पास? देयर। जो सिंगुलर पोजेशन अगर सजीव है तो क्या होगा बेटा? हिज होगा। निर्जीव है तो इट्स होगा। अगर अपने पास दोनों के ही प्लूरल की बात करें तो वो पोजेशन अपने पास क्या कहलाएगा बेटा? देयर। तो कहता है भाई द कॉलेज सेंटेंस स्टार्ट हुआ तो द कॉलेज अपने पास कैसा है बेटा? सिंगुलर। तो कहता है जब कॉलेज अपने पास सिंगुलर है तो फिर भाई हम इसका जो ये पोजेशन है, ये पोजेशन फिर भाई हम इसका प्लूरल फॉन्ट में कैसे लें भाई? तो भाई इसका जो ये पोजेशन है ये यहाँ से हम क्या ड्रॉप कर देंगे बेटा? देयर को हटा देंगे। यहाँ पर देयर की जगह हम किसका प्रयोग करेंगे? इट्स का प्रयोग करेंगे। देयर की जगह किसका प्रयोग करेंगे भाई हम यहाँ पर? इट्स का। अग्री करते हो बेटा? क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं, ध्यान से देखेंगे भाई। कहता है नेक्स्ट क्वेश्चन अपने को दे रखा है भाई, सबसे पहले इसको पढ़ेंगे। कहता है एवरी मैन एंड वुमन, क्या कहता है भाई अपने को? एवरी मैन एंड वुमन। कहता है should vote, every man and woman should vote. फिर इसने अपने को क्या बोला भाई? कहता है for the candidate of their choice. क्या बोला भाई? For the candidate of their choice. Last जो ऑप्शन है वो बेटा अपने पास क्या है? नो error का है। क्या है भाई? लास्ट जो पोर्शन है वो किसका है बेटा? नो error का। तो ध्यान से देखेंगे, अपने पास कुछ स्ट्रक्चर्स बनते हैं, मैं आपके सामने डिस्कस करूंगा उसको। बिल्कुल इसको क्या है, छोटी छोटी चीज़ों को पढ़ने की कोशिश करेंगे बेटा। क्लियर है? कहता है भाई जब पहला पोर्शन हम आपके सामने बनाएंगे तो कहता है पहला पोर्शन अपने पास क्या बनता है, ध्यान से देखना। सेंटेंस किससे शुरू हुआ बेटा? एवरी से शुरू हुआ। एवरी अपने पास क्या है? एक डिस्ट्रीब्यूटिव pronoun है। कौन सा pronoun है भाई? डिस्ट्रीब्यूटिव। इस चीज़ को ध्यान रखना। कहता है कि भाई अगर आपके पास ईच आ जाए या कभी भी आपके पास एवरी आ जाए या कभी भी आपके पास क्या आ जाए भाई, ईदर आ जाए या कभी भी आपके पास क्या आ जाए भाई, नीदर। मैंने चार वर्ड आपको डिस्ट्रीब्यूशन में बताए कि कभी भी आपके पास ईच आए, एवरी आए, ईदर आए या नीदर। कहता है इनके जस्ट बाद हमें बेटा कौन सा नाउन लेना है? हमेशा सिंगुलर नाउन। कौन सा नाउन लेना है भाई? सिंगुलर। और जो वर्ब रहेगी वो भी हमेशा कौन सी रहेगी बेटा? सिंगुलर रहेगी भाई। वर्ब भी हमेशा कैसी रहेगी? सिंगुलर। कहता है अगर इन चार वर्ड्स के बाद अगर कभी भी ऑफ आ जाता है, क्या आ जाता है भाई? कभी भी ऑफ। तो कहता है भाई नाउन हमें कैसा रखना पड़ेगा बेटा, प्लूरल, लेकिन वर्ब का फॉन्ट भी कैसा रहेगा अपने पास, सिंगुलर ही रहेगा। वर्ब का फॉन्ट फिर भी कैसा रहेगा, सिंगुलर, चाहे कितने भी स्ट्रक्चर बना लो। सिर्फ एक स्ट्रक्चर अपने पास ऐसा होता है कि भाई अगर कभी भी, ये एक्सेप्शन में ही होता है, अगर कभी भी प्लूरल नाउन और प्लूरल प्रोनाउन अपने पास ईच से पहले आ जाए तो ही वर्ब कैसी आएगी, प्लूरल। बाकी अगर ईच एवरी ईदर नीदर से कोई सेंटेंस स्टार्ट होता है और डिस्ट्रीब्यूशन का काम करता है तो वो हमेशा बेटा कैसी फॉर्म में रहेगा, सिंगुलर फॉर्म में रहेगा। कैसी फॉर्म में रहेगा भाई, हमेशा वो सिंगुलर। अब कहता है भाई एवरी सिंगुलर, एवरी के बाद नाउन मैन आया, ये भी कैसा है, सिंगुलर। कहता है जो वुमन आया ये भी कैसा है बेटा, सिंगुलर है। कहता है उसके बाद अपने पास शुड एक मॉडल है, क्लियर है। कहता है शुड वोट, कहता है फॉर the candidate, किसको भाई, कैंडिडेट के लिए वोटिंग की बात हो रही है। कहता है ऑफ there, क्या है भाई अपने पास, ऑफ there. भाई एवरी अपने पास सिंगुलर है, मैन सिंगुलर है, वुमन सिंगुलर है, पूरा सेंटेंस सिंगुलर है, तो फिर भैया वही बात ये पजेसिव प्लूरल कैसे ले लिया, पजेसिव भी कैसा आएगा, सिंगुलर ही आएगा। अब सिंगुलर दो प्रकार के बताए थे मैंने अभी आपके सामने सेंटेंस में कि भाई एक तो सजीव होगा और भाई दूसरा कैसा, निर्जीव। अगर मैं आपके सामने बात करूं भाई मैन और वुमन लिविंग थिंग्स है या नॉन लिविंग थिंग्स, तो नॉर्मल सी बात है लिविंग थिंग्स है, सजीव है, और सजीव है तो फिर हम यहाँ पर भाई देयर का प्रयोग नहीं करेंगे, देयर को हटाकर हम यहाँ पर किसका प्रयोग करेंगे बेटा, हिज का प्रयोग करेंगे। एग्री करते हो, क्लियर है, कोई डाउट नहीं है। आगे की तरफ चलते हैं भाई हम। कहता है जो नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है वो बिल्कुल नॉर्मल क्वेश्चन है, उसमें ऐसा कुछ भी नहीं है कि भाई ज़्यादा हमें इसको तोड़ना मरोड़ना पड़े। इसने अपने को बताया कि भाई one should look for his, क्या बोला भाई, one should look for his. Dear student एक बार पढ़ लेते हैं पूरा। कहता है own farts first and then for those of others. भाई ध्यान से देखना, ये जो अपने पास वन आया, वन अपने पास एक प्रोनाउन है। कहता है जो वन अपने पास एक प्रोनाउन है, इंडेफिनाइट पोर्शन में हम इसको फॉलो करते हैं वन को, और कहता है जब इंडेफिनाइट पोर्शन में फॉलो करते हैं तो भाई जो वन का पजेसिव है वो अपने पास वन जब फॉलो करता है तो वन का पजेसिव अपने पास भाई वंस होता है या हिज होता है, ये आप लोग बताएंगे। भाई वन का पजेसिव क्या होता है, वंस ना कि हिज। तो कहता है जो ये हिज है इसकी जगह हम किसका प्रयोग करेंगे बेटा, वंस का प्रयोग करेंगे। सेंटेंस अपना बिल्कुल कैसा हो जाएगा, सही हो जाएगा, राइट हो जाएगा, कोई डाउट नहीं है, क्लियर है, सिंपल सा है, इजी सी ट्रिक है, कोई फालतू कुछ भी नहीं है। कहता है अगले क्वेश्चन के ऊपर जैसे ही हम आते हैं, इसने अपने को क्या बताया भाई, ध्यान से देखेंगे डियर स्टूडेंट। कहता है I am certain that none, क्या बोल दिया भाई, I am certain that none, clear. कहता है सबसे पहले तो हम बात करेंगे, जब देखो pronoun की बात कर रहे हैं तो जो वर्ड्स आ रहे हैं उनको मैं डिस्कस करता हूँ। कहता है भाई नन का मतलब क्या होता है अपने पास, मैंने आपके सामने स्क्रीन पे लिखा नन। कहता है भाई नन का मतलब अपने पास होता है कि भाई तीन से अधिक में कोई नहीं। भाई ध्यान से देखना, कहता है नन के पास क्या होता है, तीन से अधिक में कोई भी नहीं। क्लियर, ये तो तीन से अधिक में है, तीन या तीन से अधिक में अगर कोई भी नहीं। अरे ऑप्शंस नहीं देखते हो एग्जाम में, ए बी सी और डी, तो डी अपने पास आता है नन ऑफ the above, कि भाई ऊपर वाले तीनों में से कोई भी नहीं। सेंटेंस में आगे चलते बेटा, कहता है ऑफ these two books, भाई बात कितने की हो रही है, टू की बात हो रही है। और भाई टू को हम क्या बोलते हैं बेटा, दो की बात हो रही है। तो भाई नन तो अपने पास तीन या तीन से अधिक के लिए होता है, अगर दो में से कोई भी नहीं की अगर बात होती है, अगर मेन चीज है दो की, मेन चीज क्या है भाई, दो की, दो में से अगर कोई नहीं की बात होती है तो हम हमेशा किसका फॉलो करते हैं भाई, हम हमेशा हम नीदर को फॉलो करेंगे। किसको फॉलो करेंगे भाई, हम नीदर। नीदर का मीनिंग क्या होता है, दो में से कोई नहीं। क्या होता है भाई नीदर का मीनिंग अपने पास, दो में से कोई नहीं। भाई एग्री करते हो या नहीं करते हो? तो कहता है जब दो की बात है तो भाई नन का यूज यहाँ पर गलत है, नन को हटाकर हम यहाँ पर किसका प्रयोग करेंगे दोस्तों, नीदर का प्रयोग करेंगे। एग्री करते हो या नहीं करते, क्लियर है, कोई डाउट नहीं है। ये भाई B S R B clerk के एग्जाम में आया हुआ है 1988 में। हल्के क्वेश्चन नहीं है ये, हमें दिखने में हल्के लग रहे हैं लेकिन बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और बेटा ऐसे ऐसे क्वेश्चन करवाऊंगा ना आपको कि आप जब एग्जाम देने जाओगे तो आपको खुद को ही इस इम्प्रूवमेंट ऐसा लगेगा अपने आप में कि हाँ भाई हमने कुछ ना कुछ किया है, भाई मैं आपसे कुछ ले तो रहा हूँ ही नहीं, भाई मैं तो आपको एक छोटा सा एक ऐसा पोर्शन समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि बेटा क्या पता कि मेरे कुछ शब्दों से आपको ये बात समझ में आ जाए, और अगर आपको समझ में आ गया तो भाई एक टीचर का तो सबसे बड़ा धर्म ही यही होता है बेटा कि उसका पढ़ाया हुआ अगर एक परसेंट भी पार्ट अगर बच्चे के कहीं काम आ जाता है तो वो जीवन की सबसे बड़ी पूंजी वही समझता है। क्लियर, जो शिक्षक है उसकी बात कर रहा हूँ बेटा मैं। अगर नेक्स्ट की बात करते हैं तो कहता है भाई नेक्स्ट जो है अपने पास, नेक्स्ट मतलब ये लास्ट क्वेश्चन है अपने पास, टोटल फाइव क्वेश्चन करवाएंगे आज। कहता है the book, क्या बोल दिया भाई इसने अपने को, the book. कहता है भाई ऑल्दो रिटन इन बैड, क्या बोल दिया भाई इसने, ये बैड अपने पास, क्या बोल दिया भाई इसने अपने को, in bad English makes a few interesting observations Which needs to be highlighted. भाई ध्यान से देखना, अपने पास एक पोर्शन होता है जिसको हम क्या बोलते हैं, रिलेटिव pronoun बोलते हैं। क्या बोलते हैं भाई उस पोर्शन को हम रिलेटिव pronoun बोलते हैं। अब भाई रिलेटिव pronoun जैसे लाइक that मैं आपको क्या बोल दूं भाई, हु बोल दूं, मैं आपको क्या बोल दूं भाई, होम बोल दूं, मैं आपको क्या बोल दूं बेटा, विच बोल दूं, मैं आपको क्या बोल दूं, that etcetera. अपने पास क्या होते हैं, रिलेटिव pronoun होते हैं। कहता है जो भी रिलेटिव pronoun होते हैं, कहता है इन रिलेटिव pronoun से जस्ट पहले अपने पास एक पोर्शन आता है जिसको हम क्या बोलते हैं बेटा, एंटीसीडेंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं भाई जिसको हम एंटीसीडेंट, मतलब रिलेटिव pronoun से जस्ट पहले अपने पास क्या आएगा भाई, एक एंटीसीडेंट आएगा। एंटीसीडेंट कौन होता है, ये होता है बेटा रिलेटिव pronoun का खास आदमी। कौन होता है भाई अपने पास ये रिलेटिव pronoun का खास आदमी। कहता है कि पूरा सेंटेंस इस रिलेटिव pronoun से पहले जैसा अपने पास सब्जेक्ट होगा ना उसी के हिसाब से चलेगा। एक बार सेंटेंस को देख लेते हैं। कहते हैं भाई the book कैसा है, सिंगुलर, लेकिन कोमा आ गया बेटा। Although written in bad English, कहता है बुरी उसमें प्रपोज में लिखा हुआ है, मेक्स ए फ्यू। अब भाई ध्यान से देखना, जो ये फ्यू वर्ड है भाई, मैं आपके सामने बोलूँ फ्यू बोल दूँ, या मैं आपके सामने ए फ्यू बोल दूँ, या फिर भाई आपके सामने मैं क्या बोल दूँ, the few बोल दूँ, या फिर आपके सामने मैं क्या बोलूँ भाई, नो फ्यूअर देन। मैनी का कंट्रैक्शन करके हमने ये चार वर्ड्स निकाले। ये हमेशा काउंटेबल नाउन के लिए प्रयोग होते हैं। कौन से नाउन के लिए प्रयोग होते हैं हमेशा बेटा, काउंटेबल। काउंटेबल बोल सकते हैं या फिर हम इसको प्लूरल काउंटेबल नाउन कोड कर सकते हैं। कहने का मतलब क्या है, if you अपने पास प्लूरल फॉर्म में आया, कहता है जब फ्यू प्लूरल तो ऑब्जर्वेशंस भी अपने पास क्या है बेटा, प्लूरल। तो कहता है विच अपने पास यहाँ पर क्या है, रिलेटिव pronoun. और कहता है रिलेटिव pronoun के बाद जो ये वर्ब है नीड्स, अब जो मेन वर्ब होती है बेटा ध्यान से देखेंगे भाई, जो ये मेन वर्ब होती है भाई, मेन वर्ब अपने बेस फॉर्म में हमेशा कैसी होती है बेटा, प्लूरल होती है। कैसी होती है भाई, हमेशा प्लूरल। अगर इसके साथ एस या ई एस लगा दिया तो हम इसको कैसी बना सकते हैं, सिंगुलर। तो कहता है भाई अपने पास ये कैसी है, सिंगुलर वर्ब है। हालांकि रिलेटिव pronoun से पहले जो एंटीसीडेंट्स हैं वो सारे कैसे हैं, प्लूरल। जब एंटीसीडेंट्स प्लूरल है तो रिलेटिव pronoun के बाद की जो वर्ब होगी वो भी कैसी होगी, प्लूरल। तो इस नीड्स की जगह बेटा हम किसका प्रयोग कर देंगे, नीड का प्रयोग कर देंगे। ये S B I P O exam में 1989 में आया हुआ क्वेश्चन है और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। क्लियर करते हो बेटा। किसी भी प्रकार से अगर कोई भी मदद की ज़रूरत होती है या आपको इस प्रकार के और सेशन चाहिए तो बेटा कमेंट करके चैनल के ऊपर ज़रूर बताएं। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। आपका Ankit Sharma हमेशा आपके साथ बेटा जुड़ा रहेगा। क्लियर है?